Hello everyone, welcome to studytime with new informative video. Uttar Pradesh Lok Seva Ayog से जो आरओ और एआरओ यानी कि समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी वाली जो भर्ती आई है, तो इसके अभी फॉर्म फिल करने की जो डेट है वो बढ़ा दी गई है। तो जिन भी लोगों ने फॉर्म फिल नहीं किया है तो वो लोग जाकर फॉर्म फिल कर दें और अपनी तैयारी में एकदम ज़ोरदार तरीके से लग जाएं, क्योंकि अब जो ऑफिशियल आपकी एग्ज़ाम डेट है कह सकते हैं कि वो जारी हो चुकी है और अब आपको एकदम बेहतरीन तरीके से अपनी तैयारी में लग जाना है, बिना भी जो बिना कोई टाइम गवाए। मतलब अब कोई भी जो देरी है वो आपको नहीं करनी है। और इसका जो ऑफिशियल नोटिस है वो भी आपको जो दिखाने वाले हैं। तो ये देखिए, ये एक पत्र है जो कि स्कूलों को पहले जारी किया जाता है, स्कूलों को इन्फॉर्म कर दिया जाता है कि आपका इस एग्ज़ाम के लिए आपका स्कूल जो है वो बुक किया जा रहा है और सेंटर बनाया जाएगा। तो ये वो जो पत्र है ये जारी हुआ है और इस पत्र में देखिए लिखा हुआ है कि जो समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी वाली आपकी भर्ती है 2023 वाली, तो इसका जो आयोजन है वो करवाया जाना है, आपके स्कूल को इसमें मतलब बुक किया जा रहा है। तो 11 फरवरी को ये जो परीक्षा है वो होगी और 2024 में सुबह साढ़े नौ बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक और जो है दोपहर में ये आपकी साढ़े तीन बजे तक, यानी कि दो पालियों में आपकी जो परीक्षा है वो होगी। इसके साथ साथ 24 मार्च की भी जो डेट है वो बुक की जा रही है। पीसीएस दो हज़ार तेईस वाली जो भर्ती आने वाली, सॉरी 2024 वाली जो भर्ती आने वाली है, उसके लिए ये आपका जो स्कूल है उसको ये जो लेटर है वो भेजा गया है। और ये कह सकते हैं कि एकदम ऑफिशियल, हालांकि लोक सेवा आयोग ने कोई भी अभी जो डेट है वो अनाउंस नहीं की है, लोक सेवा आयोग ने कोई भी डेट नहीं बताई है, लेकिन जो स्कूल वगैरह को पत्र भेजे जाते हैं, बुक किया जाता है स्कूल को कि ये परीक्षा होने वाली है, और हर ज़िले में जो सेंटर बनाए जाते हैं तो वहाँ पर स्कूलों को जो लेटर वगैरह है वो भेजा जाता है ताकि स्कूल वालों को इन्फॉर्म कर दिया जाए, वो अपनी सारी व्यवस्थाएं बना के रखें और कैसे क्या करना है ये सारी चीज़ें। तो ये आपको पता है कि सारे कार्य पहले से करने होते हैं और एग्ज़ाम डेट वगैरह घोषित करना ये लोक सेवा आयोग का काम है। तो अभी जो सूत्रों से खबर मिली है और ये जो पत्र है वो आया है, तो आप लोग एकदम लग जाइए तैयारी में। जो आपका ro ARO का एग्ज़ाम है वो 11 फरवरी को होने वाला है और पीसीएस का आपका एग्ज़ाम 24 मार्च को होगा। तो उसमें तो ठीक है, टाइम है, लेकिन आप ro ARO की तैयारी में अच्छे से लगे हैं, सारी चीज़ें अच्छे से देख रहे हैं, तो एकदम ज़ोर शोर तरीके से लग जाइए बिना किसी देरी के। तो चलिए मिलते हैं न्यू इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, और आगे कोई अपडेट आती है तो जानकारी निश्चित तौर पे आपको इसी चैनल के माध्यम से प्रदान की जाएगी। Thank you.